हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल digitech gyan में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि डीएलएड सेशन 2024 के लिए जो एडमिशन का प्रोसेस है शुरू कर दिया गया है। तो एस सी ई आर टी चंडीगढ़ की तरफ से 2024 की डीएलएड कोर्स की एडमिशन के लिए जो दाखिले के लिए ऑनलाइन प्रोसेस है वो शुरू कर दिया गया है। तो जल्द ही पंजाब में भी डीएलएड की एडमिशन के लिए जो प्रोसेस है वो शुरू किया जाएगा। बट आज की इस वीडियो में हम आपको जो चंडीगढ़ में ऑनलाइन एडमिशन का जो प्रोसेस है वो क्या है और कैसे आपने अप्लाई करना है डीएलएड एडमिशन के लिए, और इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, क्या-क्या चीज़ें हैं, जो भी अपडेट्स है वो हम आपको बता देते हैं। इसके बाद जब पंजाब में एडमिशन शुरू होगी वो भी हम आपके साथ अपडेट कर देंगे। फिलहाल इस वीडियो के ज़रिए आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि जो पंजाब में एडमिशन होगी उसका क्राइटेरिया क्या रहेगा, उसकी एडमिशन का प्रोसेस क्या होगा, कैसे आपने अप्लाई करना है। तो मैं पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा कहाँ पे आपने अगर चंडीगढ़ में भी एडमिशन लेना चाहते हैं, कुछ स्टूडेंट्स चंडीगढ़ में भी जाके एडमिशन लेते हैं तो उनके लिए भी जो वीडियो है वो हेल्पफुल रहने वाली है। तो यहाँ पर सबसे पहले बता दूं कि State Council of Education Research and Training यानी कि एस सी ई आर टी चंडीगढ़ की तरफ से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन जिसे हम डीएलएड कोर्स कहते हैं 2024 की एडमिशन के लिए जो एप्लीकेशन है उसको आ, फिल करने के लिए जो नोटिस है वो जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर बता दें कि 2024-25 सेशन के लिए एडमिशन पोर्टल जो है वो शुरू कर दिया गया है। तो इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो D H E dot C H D dot G O V dot in S C R T, यहाँ पे आपको जाके अप्लाई करना है। तो कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा बाद में। तो वहाँ पर आपको प्रोस्पेक्ट मिलेगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगी, सारी चीज़ें वहाँ पे एडमिशन पोर्टल पर आपको मिल जाएंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो पंजाब में भी अब एलिजिबल हो चुका है कि ग्रेजुएशन ही चाहिए डीएलएड कोर्स के लिए। तो चंडीगढ़ में तो पिछले साल से ही जो डीएलएड के कोर्स के लिए जो क्राइटेरिया था ग्रेजुएशन कर दी गई थी। पंजाब में लास्ट ईयर ही यानी कि 2024 में ही शुरू किया गया था, बट 2022 में चंडीगढ़ में शुरू कर दिया गया था। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर आपको बैचलर डिग्री चाहिए, B A, B S C, B com और इसके इक्विवेलेंट जो भी आपके पास बैचलर डिग्री है वो होनी चाहिए। 50% नंबर होनी चाहिए आपको। अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं तो 5% आपको मार्क्स जो है वो लेस हो जाएंगे एस सी और एस टी कैंडिडेट को, यानी कि 45% आपको चाहिए। इसमें अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 28 जून 2024 है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल में जाना है, तो वहाँ पे आपको S C E R T Chandigarh लिखना है या फिर डीएलएड चंडीगढ़ लिखेंगे तो सबसे पहले जो वेबसाइट आपको मिलेगी वो ये मिल जाएगी। तो आपने इस वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप नोटिस दे सकते हैं कि admission for DElEd course for session 2024 has been started from इकतीस फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, यानी कि थर्टी फर्स्ट मई से जो एडमिशन के लिए प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा, तो click here to apply for admission DElEd, तो यहाँ पे आपने इस लिंक पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे भी आ, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ओपनिंग डेट इकतीस है और क्लोजिंग डेट जो है वो अट्ठाईस जून है। तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे भी आपको नोटिस मिल जाएगा, ठीक है। आपने इसको क्लोज कर देना है। यहाँ पे आपने सभी इंस्ट्रक्शन जो है पढ़ लेनी है। आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, इसकी प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी आपकी दो सौ रुपये जनरल कैटेगरी के लिए और हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे आपको S C S T category के लिए। और इसके लिए लॉगिन कैसे करना है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म में जाना है, वहाँ पे आपने अपने आप को रजिस्टर करना है और उसके बाद आपने अपना जो फॉर्म है उसको फिल करना है। तो ये सारा प्रोसेस जो है वो आपने करना है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड करने हैं, मैट्रिकुलेशन का है, ग्रेजुएशन की डीएमसी है, करेक्टर सर्टिफिकेट से, गैप ईयर का सर्टिफिकेट है, एससी कास्ट का सर्टिफिकेट है, स्पोर्ट्स कैटेगरी में है तो उसका सर्टिफिकेट है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करने हैं। इसके साथ ही अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करने हैं, तो पेरेंट्स गार्डियन की फ़ोटो अपने अपलोड करनी है। इसके अलावा और भी जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो एज लिमिट यहाँ पे कोई भी नहीं है, तो एज लिमिट यहाँ पे कोई भी नहीं रहने वाली है। और इसके लिए जो प्रोस्पेक्ट है यहाँ पे आप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ से आपको इसका जो प्रोस्पेक्ट है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सभी चीज़ें जो है वो मिल जाएंगी एडमिशन के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर अठारह पेज हैं, इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी एडमिशन के रिगार्डिंग। यहाँ पे जैसे कोर्स ड्यूरेशन क्या है, दो साल का ड्यूरेशन होता है कोर्स का, ठीक है। यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, किसी तरह की आपने कोई इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। क्वालिफिकेशन एडमिशन के लिए क्या क्या है, एज लिमिट क्या है, रिजर्वेशन क्या रहेगी सीट्स के लिए, यूटी के लिए यानी चंडीगढ़ के लिए 85 परसेंट सीट्स हैं और अदर के लिए पंद्रह परसेंट जो सीट है वो रखी जाती हैं। तो डिसीजन ऑफ सीट्स का क्या रहेगा, शेड्यूल कास्ट के लिए क्या है, डिफेंस के लिए क्या है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे प्रोस्पेक्ट में देखने को मिल जाएगी। तो जैसे ही पंजाब में एडमिशन का प्रोसेस शुरू होगा तो वो भी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। तो फिलहाल अभी चंडीगढ़ में जो एडमिशन का प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है। तो जल्द ही जो पंजाब में अगस्त या सितंबर में जो एडमिशन का प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है, तो जैसे ही अपडेट आएगी तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे, जल्दी मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक।